कुछ स्कूल के लड़कों ने पूरी स्कूल को हैजाक कर लिया था तभी हमारी मेन ग्यारेक्टर सबको बचाने की कोशिश करती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको रन हाइड फाइट एट ट्वेंटी की एक थ्रिलर होल्यूड मुवी को एक्स्प्लेंट करने वालो एक अच्छी एंडिंग के साथ एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर है तो अंदग इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो मुझे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर देजे बीना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन ग्यारेक्टर जोई को अपने फादर के साथ देखते हैं यह दोनों हंटिंग करने के लिए आये हुए फादर ने एक एनिमल पर गूली चलाए और वो अब भी जिन्दा था फादर गहते हैं अगर हमने इस एनिमल को नैचरली मरने दिया तो इसे बहुत तकलीफ होगी वो उसे और भी समझा रहे थे तबी जोई एक पत्थर लेकर उसको मार डाल दिया जोई की मदर का मर्डर जाती है तो उसके फादर उस पर गुसा होगी उन दोने में जगडा चल रहा था तबी जोई का फ्रेंड लुईस उसे लेने के लिए आ जाता है उसका बहुत ही अच्छा फ्रेंड है हमेशा उसे सपोर्ट करता है स्कूल जाते हो कुछ लड़के ने चिड़ा रहे थे कोई भी गलत बात नहीं है यहाँ फिल्ड्स में दूर नोटिस करते हैं कि इनका क्लासमेट कुछ अजीब सी चीज कर रहा है वो जमीन पर कुछ डाल रहा था लुईस कहता है कि आज स्कूल में प्रैंक डे है इस तरीके की अजीब चीज़े आज होती रहेंगी स्कूल में केबात लुईस चाता था जोए पहले अपना लॉकर चेक करें इस एक्ष्यल में लुईस एको फ्रॉम में चलने के लिए पूछना चाता था यही पूछने आ। AL illness में लड़के आकर लड़कयों प्रॉम कर पूछ रहे थे जोए को सब बहुत लगता है अपनी मदर की डेट के बाद उसका अपने क्लास में जादो ध्यान नहीं रहता, इसके बारे में उसकी टीचरों से बात करती है, जोई फिर भी इस बात को मज़ा कोड़ाएंगे, मज़ा आएगा, लुईस कहता है कि मैं समझ सकता हू, शायद तुम्हारी मदर की वज़े से तुम नहीं जाना चाहती है, इस बात पर जोई और भी जाता खुसा होके, वो गुसे हमें वाश्रूम में चली जाती है, पैरलल में हम देखते है कि एक जग की मदर दिखती रहती है, मदर ने उसे कहा कि लुईस एक अच्छा लड़का है, जोई कहती है कि मैं यहाँ से जल से निकलने वाली हो, उसे किसी की भी फिलिंग्स हट नहीं करने, इसके बाद अचानक से कैफिटेरे के दर्वाजे तोड़कर एक वैन अंदर आ जाती है, कर बहुत डर गई थी, ट्रिस्टन सब से कहता है, कि अगर तुम्हें जिन्दा रहना है, तो हमारी सारी बाते माननी पड़ेगी, उसने एक लड़के को देखा, जो ट्रिस्टन को हमेशा चिटाता रहता था, तो उसके फ्रेंड ने उसे मार डाला, सारी चीज़े जोई वा तुम अपनी मदर से क्या बात करना चाती हो, यह सब बोल डालो, उस लड़की ने फोन पर सारी सिचुएशन बता थी, और इसकी मदर ने पुलीस को कॉल कर दिया था, पैरलल में हम देखते हैं कि जहाँ पर बांसवोट हुआ था, वहाँ पर सारे लोग चले गए थे, यह स सीरिंग से क्रॉल करकर जा रही थी, पर यह तूट गए और वो कीचन में नीचे गिर जाती है, ट्रिस्टन ने सुना और अपने फ्रेंड को कहता है, जो भी है, जा कर उसे मार कर आओ, जोहे डर कर छुप गई थी, उसके साथ कीचन की शेप भी वही पर अल्रेडी छुपी हुई थी, ट्रिस्टन का फ्रेंड क्रीस इनके पास आ रहा था, अगर वो इन्हें ढून लेता है, तो इन दोनों की डेथ हो जाएगी, यह बात कंसिडर करकर जोहे को बचाने के लिए शेप बाहर आ जाती है, क्रीस ने उसे तुरंद मार दिया, ट्रिस्टन फे स्कूल के इसको कॉल लगा था और कहता है, कैफिटेरिया में लाइव शुटिंग चल रही है, तुम्हें इसके बारे में कुछ करना चाहिए, यह न्यूज मिलने की तुरंद बाह स्टाफ को लॉकडाउन कर देना चाहिए था, पर स्कूल की पॉलिसी थी, पहले इस बात को कंफर्म क किया चाहिए, एक बहुत ही बड़ी गलती थी, पैरलल में जोय स्लोली स्लोली स्कूल से बाहर निकल जाती है, वो अपनी जान बचा कर यहां से भागने वाली थी, पर वो रेलाइस करती है कि ऐसा हो नहीं कर सकती है, कुछ स्टूडन स्कूल में आ रहे थे, वो जल्दी से जाकर उन्हें वान कर देती है, सब लोगों को वान करने के लिए एक फ्रेंड उसकी मदद करने लग के, रिस्टन सब लोगों को मोबाइल निकार कर लाइव स्टीमिंग करने के लिए खायता है, यानि कि पुलीस नियूस सब को इसके बारे में पता चल सके, लुई स्कूल क पेज मैनेज करता था, तो इस वज़े से उसके सबसे ज़ादा फॉलोवस थे, रिस्टन को ये पता चलने के बाद, वो लुईस के मोबाइल से स्टीम करता है, रिस्टन को समझाने के लिए गार्ड के साथ स्कूल का काउंसिलर आया, वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, वो घुसे में काउंसिलर को मार डालता है, गार्ड वेचारा बहुत ही डर गया था, अपने पैंट्स में हो पेशाप कर देता है, ट्रिस्टन ने उसे जाने दिया, ताकि उसकूल के स्टाफ को मैसेज दे पाए, पैरललेल में जोय हर क्लासरूम में सबको वान कर रही थी, यहाँ से जल्दी से निकल जाए, आज प्रैंक दे था, तो एक टीचर उन्हें सिरियसली लेते नहीं, अगली क्लासरूम में जाकर जोय ने खिड़की खोल कर डारेकली उन्हें वार्निंग दी, इस तरीके से एकी क्लासरूम में जाना ज़रा डिफि तो शेरिफ कहता है, हमें इसके बारे में experience नहीं है, हम हमारे officers को call करते हैं, उनकी team आने का wait करेंगे, जो भी चल रहा था, इसके बारे में स्कूल के security को पता चलने के बाद, lockdown लगा देते हैं, यानि कि सब लोग खुद को क्लासरूम में बन कर लेंगे, नेक्सिन में पुली जाता था, जोई देखकर वहाँ पर पहुच गे, पुलीस officer का phone ले लेती है, अभी भी उसकी मदर उसे दिख रही थी, उसी मदर उसे गहती है, तुमने अब तक मुझे जाने नहीं दिया है, अचानक से एना वहाँ पर चेक करने के लिए पहुच जाती है, तो जोई ने इस उस पर वो गोली चलाने लग गए, स्टूडन्स ने प्रैंग के लेक पूरे रूम को बलून से भर दिया था, उसमें वो घुच जाती है, क्रिस्टन अब हर क्लासरूम में जाकर वहाँ से स्टूडन को कैफेटिरिया में लेकर आ रहा था, एक टीचर ने उसे कहा कि तुमे पूच रहा है, इसको आंसर देने के लिए टीचर को छोड़ देता है, जोई का पीछा करते हुए एना बलून के रूम में आगे, वो हर जगा पर गोली चलाने लगके, तब ही जोई उस पर हमला कर देती है, एना की गन लेकर जोई ने एना कोई मार डाला, ये फाइट करते उसके पेर पर छोट आ गई थी, ट्रिस्टन से बात करने के लिए, उसके मदर के घर पर पुलीस बहुच जाते है, तो उन्हे पता चलता है कि मदर की अल्रेडी डेत हो चुकी है, ट्रिस्टन नहीं मार दिया था, बाहर पुलीस अंदर आने के लिए रेडी हो रहे थे, ये सब को बचाने के लिए उसके पास से गुजरती है उसका पीछा करने लग गया एना की डेड़ बॉड़ी उसने देखी तो जोई कहती है कि मैंने उसे मारा और भी जाता गुस्सा हो जाता है उसका पीछा करते करते हैं एक हौलवे में आता है जहाँ पर स्टुडर्ट ने सब लोग फिसले इसके लिए कुछ करकर रखा था इससे फिसल कर उसकी गन उसे चली जाती है जोई ने फिर उसे बहुत मारा और हत्कडियों से बन कर दिया जोई को फिर से उसी मदर दीखती है मदर ने कहा तुम्हें अब जिन्दा रहना है मेरे जाने के बाद तुम्हें कितन उतार दी थी तो उसके बाद से हमेशा सब लोग उसका मजाग उड़ाने लग गए यहाँ तक कि टीचर भी उसका मजाग उड़ाते है जोई कहती कि तुम्हारे साथ गलत हुआ पर तुमने जिन लोगों को मारा उन मेंसे कुछ लोग इनोसेंट भी थे शायद उने पता भी नहीं था कि तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी हुआ था अब तुम ऐसे ही हमेशा के लिए मजाग बनकर रह जाओगे स्कूल की न्यूज सुनने के बाद जोई के फादर है देखने के लिए पहुँच गए अंदर की सारी लाइव स्ट्रीम वो भी देख रहे थे जोई ने किप की गण ली और सब लोग को बाहर निकालने के लिए वो हेल्प करने लग गए वो बाहर शेरिफ को कॉल लगाती है उसने का न्यूज पर हम सब लोग स्कूल से बाहर निकल रहे है यह दिखना नहीं चाहिए शेरिफ ने न्यूज वालों से बात की तो न्यूज वाले मान नहीं रहे थे तो शेरिफ कहते है कि मैं अंदर टृस्टन को call लगाते हो इसे तुम shoot करना शेरिफ टृस्टन को समझाने की कुशिश करते है पर टृस्टन कहता है कि आप ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते जिससे मैं मेरा mind change कर दूँगा टिस्टन की व्यूस बढ़ रहे थे और उसे मज़ा आ रहा था उसने एना को कॉंटेक करने की कुशिश की तो पिक अप नहीं कर रहे थी उसने कीप को भी कॉल लगाया तो यह फोन जोई के पास है वो समझ गया कि कुछ ना कुछ तो गड़ बड़ है वो डारेकली पूछने लग गया कि अना के साथ क्या हुआ जोई गया थी कि मैंने उसे मार डाला है टिस्टन ने उसे धमगी दी कि जल्दी से यहाँ पर तुम वापस आ चाओ वरना मैंके करकर सब लोग को मार डालूँगा यह वरनिंग देते हुए भी उसने एक लटकी को मार डाला जोई फिर किप के पास आई उसे कहती है कि आज तक तक तुमारा सब लोग मजा कुड़ाते रहे पर अब तुमारे पास चांस है मुझे टिस्टन से रणने में मदद करो अज सब लोग तुमें हिरो समझेंगे किप भी इस बात के लिए मान जाता है जोई के फादर उसे मदद करने के लिए अपनी स्नाइपर निकाल लेते है और दूरसे स्कूल पर नज़र रख रहे थे जोई भी टिस्टन के पास पहुची उसे आता है तुम चाहती क्या हो क्या तुमें भी पॉपिलर बनना है जोई यह सब नहीं चाहती वो से लोग को बचाना चाहती है उसे मारता इससे पहले किप वहाबर पहुच गया वो शूट करता है तो टिस्टन के आम पर लग गए वोके का फायदा उठा कर जोई लुईस को लेकर वहाँ से भाग जाती है रिस्टन ने क्रिस को कहा कि जाओ उनका पीछा करो और उन मोबाइल वापस लेकर आओ क्योंकि उसी पर लाइफ स्टीम चल रही थी इस शूटिंग में लुईस को भी गोली लग गई थी जोई यह देखकर उसे लेटा देती है उसने उसे कहा कि तुम मेरे लाइफ में बहुत इंपोर्टन्ट हो मुझे इसे छोड़ कर मच जा वो उसे किस कर लेती है लुईस उसे बताता है कैफेटेरे के वैन में उन्होंने बहुत सारे कैंसल आया है इससे उन्होंने इंपोर्ब बना हुआ है लुईस ने जोई को आगे बढ़ने के लिए का जोई का पीछा करते हुए क्रिस भी लाब में बहुत चुका था जोई ने आग लगा कर उसे इंजूर करने की कुशिश की पर उसे जादा सक्सेस हो नहीं पाती वो उसे मारने वाला था तभी जोई के फादर ने उसे खिड़की से देख कर शूट कर दिया गोली चलने के आवाज से पुलीस जाकर जोई की फादर को अरेस्ट कर लेते है जोई यह सब देख रही थी जोई ने फिर क्रिस की फोटो ट्रिस्टन को भेज दी वो गहती है अब तुम्हें कोई भी याद नहीं रखेगा न्यूस पर हर जगाँ पर सब लोग मेरी बारे में बात करेंगे ट्रिस्टन डिस्टब होकर वैंग के बॉम को एक्टिवेट कर देता है और वहाँ से ओ भागने लग गया जोई कैफिटेरी में आकर सब लोग को बाहर भेज देती है गाड़ी में का बॉम देखकर गाड़ी स्टार्ट की उसे बाहर निकाल दिया गाड़ी का बॉम फट जाता है और सब लोग बच जाते है और भी पुलिस अब अंदर आ गए थे वो ट्रिस्टन को अरेश्ट करने वाले थे तो ट्रिस्टन ने और एक बॉम को एक्टिवेट किया इस बॉम के साथ उन्हें ट्रिस्टन की डेट बोड़े भी मिली जोई को यहां से भागतावा देख पुलिस भी उसे अरेस्ट कर लेते हैं अब जोई को लास्ट बार उसकी मदर दीखती है वो उसे कहकर जाती कि मैं तुमबर प्राउड हूँ इसके बाद उसका दीखना उसे बन हो गया जोई को बाहर लेकर आते है तो शेरिफ ने उसके हैंडकप्स निकाल दिया जोई ने जो भी किया था इसके लिए श पासपोर्ड और पैसे निकाल लेता है जोई ने अपनी फादर की गन ली और दूर से उसे शुट कर दिया जोई ने कहा कि अब तुम तडब तडब कर मोरोगे और तुम्हें डिजर्व करते हो प्रिस्टन की डेथ होगे और जोई वापस आ जाती है इसी के साथ मूवी एं करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आद रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमी के तब तक लिए थैंक्यू और आप उपने आपका खैल रखिया है